हेलो दोस्तों, तो आज हम जानने वाले हैं कि how you can auto generate content via OpenAI and share on Gmail with team. तो आप कैसे OpenAI की मदद से किसी भी टॉपिक पर कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं और फिर उसे Gmail पर अपनी टीम के साथ या किसी के साथ भी आप शेयर करना चाहें तो कर सकते हैं। तो इसमें होगा ये कि आपको ना बस अपने टॉपिक का टाइटल गूगल शीट पर लिखना है और फिर उस टाइटल के हिसाब से अपने आप कंटेंट OpenAI की मदद से क्रिएट हो जाएगा और फिर वो कंटेंट अपने आप Gmail पर आपकी टीम के साथ या जिसे भी आप भेजना चाहें उसके साथ शेयर हो जाएगा, जिससे वो उन्हें रिव्यू कर सकें, देख सकें, राइट। और इसके लिए हम गूगल शीट को जोड़ेंगे OpenAI के साथ और फिर OpenAI को जोड़ेंगे Gmail के साथ एक Automation सॉफ्टवेयर Pabbly Connect की मदद से। और बेस्ट पार्ट ये है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप भी बड़ी आसानी से ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपनी स्क्रीन पर।
तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है pabbly dot com slash connect और उसके बाद प्रेस कर दीजिएगा इंटर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का ये लैंडिंग पेज हमारे सामने आता है। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसलिए मैं करूँगा साइन इन। अगर आपका अकाउंट नहीं हो तो आप कीजिएगा साइन अप फॉर फ्री। इसके बाद आपको कुछ फ्री टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये Automation बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो जल्दी से कर लीजिए साइन अप फॉर फ्री और फिर मैं करता हूँ साइन इन। अब हमारे सामने ये पांच ऐप्स आती हैं जिसमें हमें जाना है Pabbly Connect पर और क्लिक करना है एक्सेस नाउ पर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect का डैशबोर्ड हमारे सामने आता है जिसमें हमें जाना है क्रिएट वर्कफ्लो पर और अपने इस वर्कफ्लो को, अपने इस Automation को एक नाम देना है। आज हम क्या चाहते हैं? आज हम चाहते हैं कि हम OpenAI की मदद से अपने आप अपने टॉपिक के हिसाब से कंटेंट को जनरेट कर पाएँ और फिर उसे शेयर कर पाएँ रिव्यू के लिए, राइट। तो मैं इसे नाम दे देता हूँ automatically generate content via OpenAI and share for review. आप अपने हिसाब से इसे कुछ भी नाम दे सकते हैं, कोई कंपल्शन नहीं है। उसके बाद क्लिक कीजिएगा क्रिएट पर। ऐसा करने के बाद Pabbly Connect की ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट विंडोज़ हमारे सामने आती हैं। पहली है ट्रिगर, दूसरी है एक्शन। हमारा ये जो पूरा Automation है वो इन ट्रिगर और एक्शन पर ही बेस्ड होता है। बेसिकली हमें इनमें उन ऐप्स और फीचर्स को चूज़ करना है आज हम जिनका इस्तेमाल करने वाले हैं। और अगर इनकी डेफिनेशन पे जाऊं तो ट्रिगर का मतलब होता है व्हेन दिस हैपेंस, यानी कि जब ऐसा हो, एंड एक्शन का मतलब होता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो चलिए कैसा होता है, कैसे करते हैं, चलिए करके ही देखते हैं। तो आज हम क्या चाहते हैं, आज हम चाहते हैं कि जब भी हमारी गूगल शीट पर हम कोई टाइटल डालें तो उस टाइटल के हिसाब से हमारा कंटेंट क्रिएट हो जाए और फिर हम उसे आगे रिव्यू के लिए भेज सकें। तो इसमें पहली स्टेप क्या है? पहली स्टेप है गूगल शीट पर हमारा किसी टाइटल को डालना जिस पे कंटेंट क्रिएट हो, राइट। इसलिए जो पहली एप्लीकेशन है जिसको हम चूज़ करेंगे वो होगा गूगल शीट, क्योंकि यही हमारी पहली स्टेप होगी।
बारी है ट्रिगर इवेंट की, तो ट्रिगर इवेंट होता है वो इवेंट जिसके बाद हमारा ये ट्रिगर, हमारा ये ऑटोमेशन काम करने लगे। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमारा ट्रिगर इवेंट है न्यू और updated spreadsheet rows. It means कि गूगल शीट पर जब भी कोई न्यू रो ऐड हो या अपडेट हो तो हमारा ये ट्रिगर, हमारा ये ऑटोमेशन काम करने लगे। पर ये काम कब करेगा? जब इसको हम जोड़ेंगे Pabbly Connect के साथ। तो गूगल शीट को Pabbly Connect के साथ जोड़ने के लिए हमें मिलती है ये वेबहुक यूआरएल, तो इसको हम कर लेंगे कॉपी और इसे लेकर चलेंगे अपने गूगल शीट्स पर। तो देखिए ये मैंने एक अपनी गूगल शीट बना ली है। आज मेरा यूज़ केस है, मैं चाहता हूँ कि आ, कोई भी रैंडम ब्लॉक्स क्रिएट हों, राइट। तो मैंने ये ब्लॉक टाइटल्स की एक हेडिंग दे दी है और कुछ ब्लॉक्स के टाइटल्स मैंने दे दिए हैं। तो आप जिस भी तरीके का कंटेंट बनाना चाहते हैं वो हेडिंग्स दे दीजिएगा। उसके बाद जाइएगा एक्सटेंशंस पर, फिर जाइएगा एडॉन्स पर, फिर क्लिक कीजिएगा गेट एडॉन्स पर। ऐसा करने के बाद गूगल वर्कस्पेस मार्केट प्लेस हमारे पास आ जाता है, जिसमें हम सर्च करेंगे Pabbly Connect वेबहुक्स और ये जो Pabbly Connect वेबहुक्स है इसको हम इंस्टॉल कर लेंगे। ये जो है वो हार्डली दो मिनट में इंस्टॉल हो जाता है। ओके, उसके बाद एक दो बार रिफ़्रेश कर लीजिएगा। जब आप ऐसा करते हैं तो आप पाएंगे कि एक्सटेंशन में नीचे आपको ये Pabbly Connect वेबहुक्स का ऑप्शन मिल जाता है। अगर नहीं मिले तो एक आध बार रिफ़्रेश कर लीजिएगा, आ जाएगा। उसके बाद जाइएगा इनिशियल सेटअप पर और आप पाएंगे कि जो हमने अपनी वेबहुक यूआरएल कॉपी की थी उसे यहाँ पर पेस्ट करने का हमें ऑप्शन आ जाता है। तो देखिए यहाँ लिखा है वेबहुक यूआरएल, तो जो अपनी यूआरएल है उसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अब बारी है ट्रिगर कॉलम की। तो दोस्तों जो भी हमारा लास्ट भरा हुआ कॉलम होता है हमारी गूगल शीट में उसे कहा जाता है ट्रिगर कॉलम। तो अभी मेरी इस गूगल शीट में जो लास्ट भरा हुआ कॉलम है वो है ए, तो मैं टाइप कर दूंगा ए। आपकी गूगल शीट में जो भी लास्ट वाला कॉलम हो एक्स वाई जेड, आप उसे टाइप कर दीजिएगा। उसके बाद क्लिक कीजिएगा सबमिट पर। ओके, उसके बाद वापस से जाइएगा एक्सटेंशन पर, फिर जाइएगा Pabbly Connect वेबहुक्स पर और क्लिक कीजिएगा सेंड ऑन इवेंट पर। ऐसा हमने इसलिए किया ताकि अब जब भी हम कोई नई हेडिंग डालें तो वो हेडिंग, वो डेटा हमारे पास यहाँ मिल जाए। देखिए यहाँ लिखा भी आ रहा है waiting for webhook response, do a test submission so that the data can be recorded here in the webhook response. यानी कि अब हमें एक टेस्ट सबमिशन करना है। तो चलिए अब हम एक टेस्ट सबमिशन करते हैं। तो मैं ब्लॉग का कोई भी एक रैंडम टॉपिक डाल देता हूँ, एक टाइटल डाल देता हूँ। ओके, अब चलिए चलते हैं Pabbly Connect पर। तो देखिए आप पाएंगे कि जो डेटा हमने वहाँ डाला था वो डेटा हमें रिस्पॉन्स रिसीव्ड में आ जाता है। जैसे स्प्रेडशीट का नेम था ब्लॉग टाइटल्स, मैं आपको दिखा देता हूँ ब्लॉग टाइटल्स, तो वो ये आ गया है, है ना। जो ब्लॉग का टाइटल था वो था how to ride a motorcycle, तो ये how to ride a motorcycle आ गया है। यानी कि जो भी हमने लास्ट एंट्री करी है वो लास्ट एंट्री हमें यहाँ पर आ गई है। It means कि हमारी जो फर्स्ट स्टेप है वो सक्सेसफुल हो गई है। अब हम क्या चाहते हैं, अब हम चाहते हैं कि जब भी हम ये कोई भी टाइटल डालें तो उस टाइटल के हिसाब से अपने आप हमारा कंटेंट जनरेट हो जाए with the help of OpenAI. तो इसलिए जो दूसरी एप्लीकेशन हम चूज़ करेंगे वो होगी OpenAI। तो OpenAI को हम यहाँ से चूज़ कर लेंगे।
बारी है एक्शन इवेंट की, तो हम कंटेंट को जनरेट करना चाहते हैं, तो मैं चूज़ कर लेता हूँ जनरेट कंटेंट को और क्लिक कर देता हूँ कनेक्ट पर, जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन पर। तो इसे कनेक्ट करने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा है कि हमें टोकन डालना है और यहाँ पर लिखा है OpenAI uses API keys for authentication, kindly visit OpenAI API key page to get the API key. तो यानी हमें ये जो ब्लू हेडिंग है इस पर क्लिक करके हम वहाँ पर पहुँच जाएंगे। पर इसके पहले मैं आपको बता दूं, मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है तो मैं डायरेक्ट पहुंच जाऊंगा। इसलिए आप भी अगर आपने नहीं किया है तो पहले लॉगिन कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। तो देखिए हम ये एपीआई की इसके ऑप्शन में आ गए हैं। ये हमारी यहाँ पर की एक जनरेट है। अगर नहीं हो आपकी तो आप ये क्रिएट न्यू सीक्रेट की पर बड़ी आसानी से क्लिक करके अपनी एक सीक्रेट की जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद उसे कॉपी कर लीजिएगा और यहाँ पर Pabbly Connect में आकर पेस्ट कर दीजिएगा। क्लिक कीजिएगा सेव पर। ऐसा करने से OpenAI सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाता है। अब मैं जो OpenAI है वो थोड़ा आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो इसके लिए हम जाएंगे प्लेग्राउंड पर। तो ये प्लेग्राउंड पे ही हम पूरा सब चीज़ करते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, कोई भी प्रॉम्प्ट देना है, यानी कोई भी लाइन देनी है और उस हिसाब का कंटेंट अपने आप क्रिएट हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिखता हूँ write a tagline for school, okay, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर, तो आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक टैगलाइन आ जाती है, the best place to get an education, क्योंकि मैंने यही कमांड दी थी, यही मेरा प्रॉम्प्ट था। तो मेरे प्रॉम्प्ट के हिसाब से यहाँ पर चीज़ आ जाती है। और ज़रूरी नहीं है ये टैगलाइन ही हो, कुछ भी किसी भी प्रकार का कंटेंट हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिख दूँ write a short story on school, या चलो स्कूल के अलावा मैं इस स्कूल को भी चेंज कर देता हूँ कॉलेज, ओके, और क्लिक करता हूँ सबमिट पर। तो देखिए आप पाएंगे कि यहाँ पर अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी क्रिएट हो जाती है। The day finally arrived, it was the day of my college education, है ना। तो देखिए ये अपने आप एक शॉर्ट स्टोरी जो है क्रिएट हो गई है, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या प्रॉम्प्ट दिया, मैंने प्रॉम्प्ट दिया कि शॉर्ट स्टोरी बनाओ कॉलेज पर, राइट। तो इस तरीके से ये जो हमारा OpenAI का प्लेग्राउंड है ये काम करता है। यहाँ पर मुझे प्रॉम्प्ट देना है, यहाँ पर मुझे लिखना है, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट हो जाएगा। अमेजिंग, राइट। अब इसमें कुछ सेटिंग्स हैं जो हम कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। जैसे इसमें अलग अलग मॉडल्स हैं। देखिए ये टेक्स्ट द विंची 2 है, ये जो है इसके लिए लिखा है कि it is the most capable model in GPT series, right. ऐसे ही दूसरा जो है मॉडल वो है टेक्स्ट क्यूरी, इसके बारे में लिखा है very capable but faster and lower cost than text DaVinci, यानी इससे थोड़ा लोअर है। फिर ये मॉडल है, ये मॉडल है, तो ये तीन चार पाँच मॉडल हैं। जो भी मॉडल आप यूज़ करना चाहते हैं उसे चूज़ कर सकते हैं। मैं इसी को चूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसके लिए लिखा है कैपेबल मॉडल है, मोस्ट कैपेबल, राइट। तो आप अपने हिसाब से मॉडल चूज़ कर सकते हैं। फिर है टेम्परेचर। तो देखिए टेम्परेचर जो है वो ये जो हमारा कंटेंट क्रिएट होगा उसकी रैंडमनेस को डिसाइड करता है। जैसे देखिए इंस्ट्रक्शन में लिखा है as the temperature approaches zero the model will become deterministic and repetitive. तो अगर मैं इस टेम्परेचर को ज़ीरो कर देता हूँ तो फिर वो लगभग सेम तरीके के टॉपिक पर सेम ही कंटेंट बनाएगा, राइट। पर अगर इसकी मैं रैंडमनेस बढ़ा देता हूँ तो फिर वो अलग-अलग प्रकार के कंटेंट बनाएगा, है ना। पर कई बार क्या होता है ज़्यादा रैंडमनेस में थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है कि बहुत ज़्यादा अलग ना बना दे, तो इसलिए हम इसको थोड़ा मीडियम रख लेते हैं और मैं इसे पॉइंट सेवन रख लेता हूँ। आप अपने हिसाब से ट्रायल एंड टेस्ट करके अपने हिसाब से रख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर आ जाती है लेंथ। तो देखिए यहाँ से हम लेंथ डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे ये कितने वर्ड्स का हो, है ना। तो फ़िलहाल मैं जो लेंथ है वो नाइन हंड्रेड थाउजेंड कर लेता हूँ, ठीक है। वन थाउजेंड एटीन मैंने कर ली। आप अपने हिसाब से लेंथ कर सकते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पर कंटेंट क्रिएट होगा। फिर बारी है स्टॉप सीक्वेंसेस की। तो देखिए लिखा है up to four sequences where the API will stop generating further tokens, यानी हमारा जो स्टॉप सीक्वेंस होगा वो चार कैरेक्टर्स का हो सकता है और जब भी हम उसे लगाएंगे तो उसके बाद जो एपीआई है वो फर्दर टोकन जनरेट नहीं होगा। चलिए मैं करके ही बताता हूँ। तो मान लीजिए हम ये कोई भी चार कैरेक्टर्स का टोकन स्टॉप सीक्वेंस कर लेते हैं। तो ये मैंने कर लिया स्टॉप सीक्वेंस, क्लिक कर दिया ऐड पर, तो ये स्टॉप सीक्वेंस ऐड हो गया, है ना। और अब फिर और बाकी भी हैं, इसका हम अभी यूज़ करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कैसे यूज़ करना है। बाकी देखिए टॉप पी है तो इसका इंस्ट्रक्शन लिखा है, फ्रीक्वेंसी पेनाल्टी, पेनाल्टी, ये बाकी सारी चीज़ों के इंस्ट्रक्शंस पढ़ के आप समझ सकते हैं और अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, इसमें कोई इतना वो नहीं है, ठीक है। स्टॉप सीक्वेंस का देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और जब भी अब मैं कोई कमांड देता हूँ, कोई प्रॉम्प्ट देता हूँ, जैसे अब मान लीजिए मैं प्रॉम्प्ट देता हूँ write a blog on social media, अब उसके बाद मुझे अपना ये स्टॉप सीक्वेंस जो है वो लिखना है, तो मैं ये लिख देता हूँ और क्लिक कर देता हूँ सबमिट पर। तो देखिए इसके बाद ये जो मेरा ब्लॉग है वो ब्लॉग आ जाता है। अब देखिए मैं आपको Pabbly Connect में चल के बताता हूँ कि हम कैसे इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। तो मैं ये आ गया Pabbly Connect पर। देखिए वहाँ पर जितने मॉडल्स थे, राइट, यहाँ पर हमने वहाँ पर चूज़ किया था टेक्स्ट दा विंची, तो यहाँ पर हम इसी को चूज़ कर लेते हैं या बाकी आप मॉडल को अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। ओके, अब बारी है प्रॉम्प्ट की। तो प्रॉम्प्ट यानी कि जैसे हम वहाँ पर दे रहे थे उसी तरीके से हमें यहाँ पर देना है। तो आज मैं क्या चाहता हूँ, मेरा यूज़ केस है कि मैं अपने टाइटल्स के हिसाब से ब्लॉग क्रिएट करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Write a blog on, right. आप जिस भी प्रकार का कंटेंट लिखना चाहते हैं वैसी कमांड दे दीजिएगा, वैसा प्रॉम्प्ट दे दीजिएगा। अब क्या मुझे टॉपिक लिखना है, तो टॉपिक तो देखिए जो मेरी शीट में है अभी ये है how to ride a motorcycle, पर कल को कोई दूसरा होगा, उसके बाद कोई दूसरा होगा, है ना। तो ये तो वेरिएबल रहने वाला है, तो ये तो बार बार बदलेगा। तो इसके लिए भी हमें सॉल्यूशन Pabbly Connect में मिलता है। तो देखिए जो हमें ऊपर यहाँ रिस्पॉन्स मिले थे, राइट, जैसे अभी था how to ride a motorcycle, वो रिस्पॉन्स मेरे यहाँ पर आ रहे हैं। मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, तो अभी लास्ट मेरी हेडिंग थी how to ride a motorcycle title, तो मैं इस टाइटल को यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ, मैप कर लेता हूँ। तो अभी जो मेरा ब्लॉग क्रिएट होगा वो how to ride a motorcycle पर क्रिएट होगा मैप करने के बाद, राइट। पर because हमने यहाँ पर मैपिंग की है, तो अब क्या होगा कि जब भी मैं यहाँ पर नया टाइटल दूंगा तो वो टाइटल अपने आप यहाँ पर आ जाएगा और फिर आगे पास हो जाएगा। इसलिए आपको भी इसी प्रकार से मैपिंग करनी है ताकि हमारा जो वेरिएबल्स हैं वो यहाँ पर आते रहें और आगे बढ़ते रहें, और बाकी जो चीज़ कांस्टेंट रहेगी वो तो कांस्टेंट ही रहेगी। अभी आपको देखिए धीरे धीरे ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। जैसे अब मान लीजिए मैक्सिमम टोकन्स हैं, तो मैं मान लीजिए चाहता हूँ कि थाउजेंड रहे, तो मैं यहाँ पर थाउजेंड लिख देता हूँ। अभी थाउजेंड तो कांस्टेंट रहेगा, इसलिए मैंने लिखा, मैंने मैप नहीं किया इसे। अब बारी है सैम्पलिंग को चूज़ करने की, तो हमने टेम्परेचर में वेरिएशन किया था, तो मैं टेम्परेचर सैम्पलिंग को ही रहने देता हूँ। ओके, सैम्पलिंग वैल्यू, तो जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू थी वहाँ पर वो पॉइंट सेवन थी, तो मैं पॉइंट सेवन कर लेता हूँ, है ना, बीच में थी जब हम टेम्परेचर की बात कर रहे थे। बाकी प्रेजेंस पेनल्टी, फ्रिक्वेंसी, स्टॉप, ये मैं नहीं कर रहा हूँ, अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो जो भी आपको वैल्यूज़ डालनी है वो आप डाल सकते हैं। ओके, उसके बाद क्लिक कीजिएगा save and send test request पर। तो ऐसा करने के बाद आप पाएंगे कि देखिए जो हमने टाइटल लिखा है उस टाइटल का ब्लॉग अपने आप क्रिएट हो जाएगा और हमें अपने रिस्पॉन्स में मिल जाएगा। तो देखिए हमारा क्या टाइटल था, मैं टाइटल आपको दिखा देता हूँ, how to ride a motorcycle पर ब्लॉग लिखना था। तो देखिए यहाँ पर टेक्स्ट आ गया है जहाँ पर ये जो ब्लॉग लिखा गया है कि motorcycling is a great way to enjoy the outdoors and ला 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 ला। तो देखिए ये सारी सारी चीज़ें जो भी ब्लॉग है वो अपने आप क्रिएट हो गया है। तो ये तो अभी हमें मिल गया ब्लॉग का टेक्स्ट, राइट, जो भी हमारा ब्लॉग क्रिएट हुआ है। पर ऐसे तो हम इसको शेयर नहीं कर सकते, हमें इसे किसी डॉक्यूमेंट में डालना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट में लिखना पड़ेगा। ओके, तो इसके लिए जो हम अगली एप्लीकेशन चूज़ करेंगे वो होगी गूगल डॉक्स। इस पर हम क्या करेंगे कि सबसे पहले एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करेंगे और फिर उस डॉक्यूमेंट पर इस टेक्स्ट को डाल देंगे, जिससे कि आगे चल के हम रिव्यू के लिए उसे भेज सकें। तो इसलिए मैंने जो एप्लीकेशन चूज़ की वो की गूगल डॉक्स। एक्शन इवेंट रहेगा create a blank document, click करेंगे कनेक्ट पर, जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर, जाएंगे कनेक्ट विद गूगल डॉक्स पर, और जिस भी अकाउंट के गूगल डॉक्स को हम यूज़ करने वाले हैं उसे यहाँ से चूज़ कर लेंगे, क्लिक कर देंगे कंटिन्यू पर।
ऐसा करने से हमारा एक ब्लैक ब्लैंक डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाता है। डॉक्यूमेंट को नाम देना है। तो देखिए हमारा डॉक्यूमेंट जो अभी है वो तो रहेगा, पर आगे चल के अलग-अलग ब्लॉक के हिसाब से रहेगा, राइट। तो इसलिए मैं यहाँ पर भी मैपिंग कर लेता हूँ। तो क्या करना है, जो ऊपर है यहाँ ऊपर रिस्पॉन्स आया है उस पर क्लिक करना है और ये ब्लॉग टाइटल को ही चूज़ कर लेते हैं, ताकि मेरा जो डॉक्यूमेंट बनेगा उसका नाम यही रहे ब्लॉग के हिसाब से, जिसे कल को अगर मुझे इसे ढूंढना हो तो मैं आसानी से ढूंढ सकूँ। क्लिक करूँगा save and send test request पर, तो आप पाएंगे कि आपके गूगल डॉक्स पर, मेरे गूगल डॉक्स पर अपने आप ये डॉक्यूमेंट बन गया होगा। तो चलिए चलकर देखते हैं। तो ये मैं अपने आ गया गूगल डॉक्स पर, है ना। एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आ गया है रिसेंट में how to ride a motorcycle का जो डॉक्यूमेंट है वो क्रिएट हो गया है। और देखिए ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट है, राइट। अब मैं क्या चाहता हूँ कि भाई मेरा ये जो कंटेंट आया है वो मेरे डॉक्यूमेंट में आ जाए। तो इसके लिए मैं वापस से गूगल डॉक्स को यहाँ से चूज़ करूँगा, चूज़ ऐप में। तो यहाँ से हम चूज़ कर लेंगे गूगल डॉक्स को। एक्शन इवेंट रहेगा append a paragraph to a document, click करेंगे कनेक्ट पर। अब एक बार कनेक्शन कर चुके हैं तो वापस से करने की ज़रूरत नहीं है। क्लिक करेंगे सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पर, सेव पर क्लिक कर दे कर दीजिएगा। डॉक्यूमेंट, तो डॉक्यूमेंट की आईडी हमें यहाँ पर डालनी है। तो यहाँ पर क्या कीजिएगा, मैप कीजिएगा, इसको यहाँ से हटाइएगा और ये जो क्रिएट अ ब्लैंक डॉक्यूमेंट था यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट की आईडी मिल जाती है, तो आईडी यहाँ पर टाइप करेंगे और सबसे नीचे देखिए आपको डॉक्यूमेंट की आईडी मिल रही है, तो डॉक्यूमेंट की आईडी को यहाँ से मैप कर लेंगे इस बार। और जो भी अब टेक्स्ट हम ऐड करना चाहते हैं उसको भी मैप कर लेंगे। तो देखिए OpenAI का जनरेट कंटेंट में हमें टेक्स्ट मिला था, राइट, मैंने अभी आपको दिखाया था, उसको मैप कर लेंगे। ये मैपिंग हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें बार बार बदलेंगी। देखिए ब्लॉग के हिसाब से ब्लॉग का कंटेंट बदलेगा तो बदला हुआ कंटेंट भी यहाँ पर आए और आगे चले जाए, इसलिए हमने मैपिंग की। सिमिलरली हर डॉक्यूमेंट की आईडी भी बदलेगी, तो इसलिए हमने ये मैपिंग की। ओके, अब क्लिक कीजिएगा save and send test request पर, तो आप पाएंगे कि जो आपका डॉक्यूमेंट था उस पर ये टेक्स्ट अपने आप चला गया होगा। तो चलिए मैं चलकर दिखाता हूँ। तो देखिए ये आ गया है आपके सामने ही जस्ट। तो देखिए आ गया है motorcycle, how to ride a motorcycle title है, और फिर ये जो कंटेंट था वो हमारे ब्लॉग का कंटेंट आ गया है। अब हम क्या चाहते हैं, इसको शेयर करना चाहते हैं फॉर रिव्यू, पर अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर जो है ये ताला लगा हुआ है, ताला लगा हुआ है और लिखा है कि प्राइवेट टू ओनली मी, है ना। तो ये क्या है कि अभी मेरे अलावा कोई नहीं देख सकता, तो इसको मुझे थोड़ा सही करना पड़ेगा और इसको सही करने के लिए मैं वापस से प्लस पर क्लिक करता हूँ ताकि इसे सब लोग देख सकें जिसको भी मैं भेजूँ। और मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ गूगल ड्राइव पर, गूगल ड्राइव पर क्लिक कर दिया। एक्शन इवेंट रहेगा share a file with anyone, करूँगा कनेक्ट पर, जाऊँगा ऐड न्यू कनेक्शन पर, कनेक्ट विद गूगल ड्राइव पर, जिसकी गूगल डॉक्स यूज़ किया था उसकी गूगल ड्राइव यूज़ कर लेते हैं। क्लिक करेंगे कंटिन्यू पर। बारी है फाइल आईडी की, तो फाइल आईडी को यहाँ से मैप कर लेंगे। इसको मैं हटा देता हूँ, सर्च करता हूँ आईडी पे, ओके, और जो हमारे डॉक्यूमेंट की आईडी थी उस डॉक्यूमेंट की आईडी को यहाँ से मैप कर लेंगे, चूज़ कर लेंगे।
क्लिक करेंगे सेव एंड, एक बार ये प्रोसेस हो जाए उसके बाद क्लिक करेंगे save and send test request पर। तो आप पाएंगे कि ये जो भी डॉक्यूमेंट की आईडी हमने चूज़ की है वो डॉक्यूमेंट अब कोई भी देख सकता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आ गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या था, पहले प्राइवेट टू ओनली मी, अब आ गया anyone with the link, anyone who has the link can access, no sign in required, यानी अब इसे कोई भी देख सकता है, राइट। तो ये हमारी अब सारी स्टेप हो गई है, बस एक लास्ट स्टेप बची है। लास्ट स्टेप क्या है कि हम चाहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट को जो क्रिएट हुआ है वो हम Gmail पर अपनी टीम को भेज सकें, उनके साथ साझा कर सकें। तो इसके लिए हम लास्ट एप्लीकेशन जो चूज़ करेंगे वो होगी Gmail। अगर आप कहीं और भेजना चाहते हैं तो आप उस एप्लीकेशन को भी चूज़ कर सकते हैं। इसके सिमिलर वीडियोस हमने बनाए हैं, अगर आप वो देखना चाहें तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। एक्शन इवेंट होगा सेंड ईमेल, क्लिक करेंगे कनेक्ट पर, जाएंगे ऐड न्यू कनेक्शन पर, कनेक्ट विथ Gmail पर क्लिक करेंगे। जिस भी अकाउंट से आप Gmail भेजना चाहते हैं उसको चूज़ कर लीजिएगा। अब बारी है रेसिपेंट की ईमेल एड्रेस की, तो जिसको भी आप भेजना चाहते हैं उसका ईमेल एड्रेस डाल दीजिएगा। मैं भी डाल देता हूँ, और आप चाहें तो एक से ज़्यादा भी ईमेल एड्रेस, एड्रेस डाल सकते हैं, बस एक कॉमा लगाकर, है ना। तो देखिए यहाँ लिखा है कि अगर मल्टीपल ईमेल एड्रेस हो तो बीच में कॉमा लगाइए, कोई स्पेस मत रखिए और दू-, दूसरा ईमेल डाल दीजिए, राइट। मैं फिलहाल एक ही जगह भेज रहा हूँ तो मैं एक ही लिख रहा हूँ। आप सी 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 और सी सी और बी सी सी भी चूज़ कर सकते हैं। सेंडर नेम, सेंडर नेम आप चाहते हैं जब आप मेल भेजें तो किसका नाम आए वो लिख सकते हैं। मैं फ़िलहाल अपनी कंपनी का नाम लिख देता हूँ। बारी है ईमेल के सब्जेक्ट की, तो हम जो ईमेल भेजेंगे उसका क्या सब्जेक्ट हम लिखना चाहते हैं, तो मैं लिख देता हूँ ब्लॉग टू रिव्यू, राइट। अब आप अपने हिसाब से ईमेल का सब्जेक्ट लिख सकते हैं, बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा, फिर उस ईमेल का सब्जेक्ट, हर ईमेल का यही सब्जेक्ट रहेगा। अब बारी है कंटेंट की, तो हम ये रिव्यू के लिए भेज रहे हैं, तो मैं लिख देता हूँ काइंडली रिव्यू द ब्लॉग, और जो हमारे ब्लॉग का टाइटल है वो भी लिख देता हूँ। तो वो लिखूँगा नहीं, उसे मैं मैप करूँगा, क्योंकि टाइटल तो जो है वो हर बार चेंज होगा। कैसे चेंज होगा आपको पता है कि यहाँ पर आप जो भी टाइटल लिखेंगे उसके हिसाब से कंटेंट क्रिएट हो जाएगा, राइट। तो हर बार चेंज होगा, तो इसलिए हम इसको मैप कर लेते हैं। Kindly review the blog this this this. File का नेम क्या हो, फाइल का नेम भी हम ब्लॉग के नेम के हिसाब से ही लिख देते हैं, टू राइड अ मोटरसाइकिल। और अटैचमेंट, तो अटैचमेंट जो है हम ये गूगल ड्राइव पर जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे पीडीएफ, क्योंकि मैं पीडीएफ फॉर्मेट में भेज रहा हूँ। अगर आप और किसी फॉर्मेट में भेजना चाहते हैं तो गूगल ड्राइव आपको कई तरीके के फॉर्मेट का ऑप्शन देता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको यहाँ पर आना है, तो देखिए export link, application, P D F, EPUB, zip, जिस भी फॉर्मेट में आप भेजना चाहते हैं भेज, भेज सकते हैं। मैं पीडीएफ में भेज रहा हूँ तो मैं यहाँ से पीडीएफ वाले को मैप कर लूँगा, क्लिक करूँगा save and send test request पर। तो आप पाएंगे कि अगर अभी हमारा ऑटोमेशन सही बना होगा तो मेरे ये जो मैंने मेल डाला था उस पर एक मेल आ गया होगा। तो चलिए मैं आपको चलकर दिखाता हूँ।
तो देखिए ये मेरे ईमेल पर मेल आ गया है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए लिखा है, मैंने यही सब्जेक्ट दिया था ब्लॉग टू रिव्यू, और यहाँ लिखा है काइंडली रिव्यू द ब्लॉग, और ये जो टाइटल था वो टाइटल आ गया है, यही टाइटल था, राइट। और जब मैं इसको ओपन करता हूँ तो ये मेरे पास डॉक्यूमेंट भी आ गया है पीडीएफ फॉर्मेट में, क्योंकि पीडीएफ फॉर्मेट मैंने यहाँ पे चूज़ की थी। ओके राइट, इट मीन्स कि मेरा ये ऑटोमेशन बन गया है। पर दोस्तों क्या अपना ये ऑटोमेशन रियल टाइम में काम करेगा? रियल टाइम में मतलब कि जब मैं वाकई किसी ब्लॉग का टाइटल दूंगा तो उसके हिसाब से कंटेंट क्रिएट होगा और वो Gmail पर जाएगा। तो चलिए चल कर करके ही देखते हैं। तो यहाँ पर मैं एक नया टाइटल देता हूँ, राइट। देखिए ये मैंने टाइटल दे दिया है। अब अगर मेरा ये ऑटोमेशन सही काम कर रहा होगा तो मुझे एक और Gmail आया होगा। तो चलिए मैं उसी Gmail पर चलकर अपना ईमेल चेक, चेक करता हूँ। तो देखिए ये मेल आ चुका है, नया मेल आया है। और देखिए यहाँ पर इस बार आ गया kindly review the blog how to swim, क्योंकि मैंने जो टाइटल डाला है वो है हाउ टू स्विम। और अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखिए यहाँ पर स्विमिंग के ऊपर एक नया ब्लॉग आ गया है, है ना। अपने आप कंटेंट क्रिएट हुआ, अपने आप ब्लॉग आ गया, राइट। तो ये मैं आपको एक बार ब्रीफ में बता देता हूँ हमने क्या किया। हमने क्या किया, सबसे गूगल शीट, सबसे पहले गूगल शीट को इंटीग्रेट किया Pabbly Connect के साथ, जिससे हमें टाइटल मिल सके। फिर OpenAI की मदद से हमारा कंटेंट क्रिएट हो जाता है। फिर गूगल डॉक्स की मदद से हम डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं और उस डॉक्यूमेंट पर अपने कंटेंट को डाल देते हैं। फिर गूगल ड्राइव की मदद से हम सबके साथ शेयर कर देते हैं ताकि कोई भी उसे देख सके, शेयर विद एनीवन के साथ। और फिर उसे हम Gmail पर भेज देते हैं। और ये सब हम करते हैं Pabbly Connect की मदद से, ताकि ये सारी स्टेप जो हैं अपने आप हो जाएँ और हमें अपने आप मेल आ जाए और हमारा जो ब्लॉग है वो अपने आप क्रिएट हो जाए। अब अगर आप भी इसी ऑटोमेशन को यूज़ करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं अपने यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इसे बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप भी इसी तरीके का ऑटोमेशन बना सकते हैं तो Pabbly Connect की साइन अप लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। आप आसानी से साइन अप कर सकते हैं, आपको हर महीने फ्री टास्क मिलते हैं जिसकी मदद से आप ये ऑटोमेशन बना सकते हैं।
अब आपको हमारे इस वीडियो में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ पर। और इसके अलावा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.